नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमंग खन्ना हुमियोपेथिक क्लीनिक पे इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वगत है साथियों, आज हम बात करेंगे हाइपर्थारेडिजम के बारे में हम बात करेंगे हाइपर्थारेडिजम के बारे में हाइपर्थारेडिजम साथियों आज कल बहुत कॉमन हो रहा है और बहुत मरीजों को हो रहा है और यहाँ ऐसा मर्ज है जो आपके BMR को इत्ताहाई कर देता है कि पूरा जो बाड़ी की टाइम किलाफ होती है उसको तेज कर देता है हर चीज आपकी जल्दी होने लगती जिससे आपको वेट लॉस से लेके वीकने से लेके गर्मी से लेके तमाम सिंटम्स मैनिफेस्ट होते हैं आज हम बताएंगे हैपर्थारिडिजम को ठीक करने की दसकारगर होमियोपेटिक दवाएं आपको सामान करने की समस्य से निकालने की दसकारगर होमियोपेटिक दवाएं सबसे पहले साथियों जान लेते हैपर्थारिडिजम होता क्या है Hyperthyroidism आपके सरीर की वह इस्तिती होती है जब आपके thyroid gland से thyroxine hormone ज़्यादा सिक्रीट होने लगे यह यह कहें कि आपका thyroid gland thyroxine hormone ज़्यादा सिक्रीट करने लगे जब thyroxine hormone आपके सरीर में ज़्यादा सिक्रीट होती है तो आपके सारी activities सरीर की बहुत तेज हो जाती है वहाँ condition ही hypertherism होती है hypertherism के साथियों तमाम symptoms होते हैं जिसमें सबसे important symptom है weight loss आपका unexplained weight loss होने लगता है आपके दिल की धड़कन बढ़ जाती है हर्ड की pounding बढ़ जाती है आपके hairs thin होने लगते है आपको चिटचड़ा बनाने लगता है आपका sleep disorder हो जाता है आपको नीन नहीं आती है आप restless हो जाते है इस तरह के तमाम symptoms होते हैं जो hypertherism में present होते है एक साथियों symptom जो कुछ लोगों के produce होता है hypertherism होने पे वहाँ है graze hypothalmy graze hypothalmy तब होती है जब आपका ice socket के बाहर protrude करने लगती है यहाँ उन लोगों के ज़्यादा होता है जो smoke करते है तो यहाँ को symptom होते है इसके अलावा अन्य symptom और भी होते हैं जैसे आपका digestion disturb हो जाता है आपका bubble movement ज़्यादा हो जाता है आपके anxiety आ जाती है और weakness बहुत आ जाती है Hyperthyroidism के साथ यहों कई सारे cause होते है जिसमें से बहुत important cause Graves disease होता है Plummers disease होता है thyroiditis होती है Normally होता है क्या हमारे body में जो यह हार्मोन हार्मोन बहुत minimal substances होते हैं जो secret होते हैं processes को regular करने के लिए हमारे glands दवारा तो यह T3 और T4 हार्मोन जो है यहाँ thyroid आपका secret करता है और यही determine करते हैं आपके हर cell में metabolism क्या होगा fat की ता अब्जार्व होगा carbohydrate की पेस पे अब्जार्व होगा body कैसे काम करेगा जब इसका इडिफरेंस हा जाता है तो यही जो है वहाँ आपको hypertheridism को represent करता है grace disease सात्यों तब होता है जब आपका खुद का autoimmune system आपके thyroid cells को destroy करने लगता है और उसके कारण आपका thyroid जो है वह ज़्यादा T3 secret करने T4 secret करने लगता है तो T4 हार्मोन आपकी ज़्यादा secret होने लगती है autoimmune disorder के कारण जब आपके वो thyroid के cells को destroy करता है उस condition में जो ज़्यादा thyroid hormone secret होती है T4 secret होता है वह इस्तिती ही grave disease को represent करती है और आपके body में thyroid के level को elevate कर देती है फिर एक साथ ही दूसरा cause आता है जो है plumbers disease का plumbers disease उस condition को कहते हैं कि जब आपको thyroid gland होता है उसके जो एडिनोमा होते है वो कुछ एडिनोमा अलग हो जाते है वाल के कारण और वो separately जो है एक अधिक quantity में हार्मोन को thyroxine को secret करने लगते है उस इस्तिती को plumbers disease कहते हैं यहाँ एक cause होता है आपके hyperthoridism का और तीसरा cause होता है thyroiditis जब किसी के pregnancy होती है तो pregnancy के दौराण और pregnancy के बाद जो extra thyroid hormone thyroxine hormone secret होती है वहाँ जो है वहाँ आपकी blood stream में leak कर जाती है store होने के बज़ाए और धीरे-धीरे release होने के बज़ाए वह आपके blood stream में leak कर जाती है उस इस्तिती को thyroiditis कहते है तो यहाँ तीन important cause होते है आपका agress disease हो गया plumbers disease हो गया और thyroiditis हो गया यह तीन cause होते है आपके thyroid के ज़्यादा बढ़ने के आपके blood के concentration में thyroxine hormone के बढ़ने के अब साथियों चलते हैं सफर पे जिस पे आपको बताते हैं 10 कारगर homeopathic दवाए आपके hypersidism को ठीक करने के लिए दवाएं बताने से पहले साथियों एक बार फिर हम आपको बता दे यह दवाएं आपके education के लिए है कोई भी दवा बिना किसी कुसल के से prescribe करें ना लीजिएगा सबसे important दवा साथियों जो की homeopathic में hypersidism के लिए है वहाएं आयोडम आयोडम बहुत कारगर दवाए homeopathic में hypersidism के लिए जब आपका weight loss बहुत तेज हो रहा हो अचानक हो रहा हो और बहुत जादा हो रहा हो डिस्पाइट इसके कि आप बहुत खापी रहे तो अगर आप अचानक weight loss अपने में देखते हैं और बहुत गरम हैसूस करते हैं और आपको hypertherdism में आप बिल्कुल दुबले पतले हो चुके हैं तो उस इस्थिति में आपकी रवा आयोडम है आप 1 एम के 3 खुराग 5-5 मिनिट के फासले पर weekly ले ले लें आप देखेंगे कि आपको फाइदा हुआ और आप वापस आपका weight gain होने लगा आपकी weakness खतम होने लगी फिर एक इस्थिति आती है साथि हो hypertherdism में कि जब आपके exothalmas हो जाता यानि कि आपके आखे पर टूट करने लगती हैं आपको जो है बहुत डलने साने लगती है अगर YSTT आपके hypertherdism में हो तो उसको ठीक करने की बहुत कारगरदवा थाइरोडिनम है आप थाइरोडिनम 3X पावर में एक एक टाइबलेट दिन में तीन बार ले सकते हैं अगर आपके एक सब्थार्मस यानि के आखें प्रोट्यूड होना उस तरह का सिम्टम आपके आ रहा है तो थाइरोडिनम 3X आपको बहुत फाइदा देगी और आपके hypertherdism को भी ठीक करेगी एक सिम्टम जो आपका hypertherdism में आता है वह है चिचड़ापन गुस्सा तो अगर आपके hypertherdism में और मरीश को बहुत गुस्सा महसूस होता है तो उसको गुस्से को ठीक करने की hypertherdism को ठीक करने की और आपको सम्मान इस्तिती में लाने की हुम्योपेथी में सबसे अची दवा है नाट्रमियूर आप नाट्रमियूर बानियम के 3 खुराग 5-5 मिनिट के फासले पर वीकली ले सकते हैं अगर आपको गुस्सा बहुत आता है नमक खान आपको ज़्यादा पसंद है आपका बदन ही गहरा है और गर्दन आपकी थोड़ी सी पत्ली सुराही जैसी है यहां एक कॉंस्टिटूशन का भी सिम्टम का भी हुम्योपेथी महत होता है इसलिए हमने आपको यह सिम्टम बताया तो उस इस्तिती में आप अपने चिर्चड़े पन को दूर कर करने के लिए और हैपर्थार्टिसम को ठीक करने के लिए ने क्लिए हम यह की थी खुराओ की होमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है लेकैसिस म्यूटा इसका वन येम पावर की तीन खुराक आप 55 मिट के फासले पर वीकली ले सकते हैं यहां बहुत कारगर दवा है जो आपको ठीक कर देगी लेकैसिस का पेशेंट नॉर्मली बहुत जादा बो रिलीव होके आपका जो हाइपर्थार्टिसम की कंडिशन है वहाँ भी ठीक होने लगेगी फिर एक स्थिती है साथियों हाइपर्थार्टिसम के केस में कि कभी-कभी मरीज को भूब बहुत ज्यादा लगती है उसका वेट लॉस होता जाता है अगर यह स्थिती आपको है तो इससी को ठीक करने की और हैपर्थार्टिसम को ठीक करने की सबसे बड़ी हदवा आयोडम है आप आयोडम वन एम की तीन खुराग पच-पच मिनिट के फासले पर वीकली ले सकते हैं आप देखेंगे कि आपका हाइपर्थार्टिसम भी ठीक होने लगा और आपको जो भरपूर भोजन ग्रहन करने के बाद भरपूर खाना खाने के बाद भी और भोजन की चाहत होती है और उसके कारण वीकनेस तब भी आती रहती है वहाँ वीकनेस खतम हो गई आयोडम के मरीज जैनरली बहुत गरम होता है यानि उसको बढ़ी गर्मी हीट मैसूस होती है तो तो अगर आपको hypertherism है और आपका बढ़िया खाना खाने के बाद भी यानि भर्पूर मात्रा में खाना खाने के बाद भी weight loss हो रहा है तो उस इस्थिति को और hypertherism को ठीक करने की सबसे कारगरदवा आयोड़म है फिर साथियों एक इस्थिति आती है खासतोर से हमारे घर महिलाओं में कि उनको hypertherism हो गया है और उनका weight gain बहुत हो रहा है और उनको सक्ष कप्स बनी रहती है तो अगर आपको constipation की इस्थिति है आपका मरीज जो है वो फ्लैवी यानि बल्की यानि भारीपन है और उसको hypertherism है तो उस महिला के लिए विशेश कर महिलाओं के लिए कोमियोपैथी में hypertherism को ठीक करने की बहुत कारगन दवा है ग्रफाइटिस अगर आपके यह स्थिति है तो आप ग्रफाइटिस थर्टी दो दुबूर दिन में तीर बार ले सकती है इस दवा लेने से आपके जो obesity है वो भी खतम हो जाएगी आपका obstinate constipation भी खतम हो जाएगा यानि कब्स खतम हो जाएगी और आपका hypertherism ठीक हो जाएगा एक बहुत common condition जो आप देखते होंगे hypertherism में कि hair fall मरीज के बाल बहुत जड़ रहे है और उसको hypertherism है तो अगर आपके hypertherism है और बाल धरने की condition साथ में है तो बाल धरने के रोपने की होमयोपैटी में बहुत कारगर दवा है फॉस्फोरस आप फॉस्फोरस वजियम के तीन खुराग 55 मिनिट के फासले पर वीकली ले सकते हैं आप देखेंगे कि आपके बाल धरना भी रुख गए और आपका hypertherism भी ठीक होने लगा फॉस्फोरस के पेशेंट की तकलीफें शाम के वकर बढ़ती है उसे ठंडा चीज दवा फॉस्फोरस है एक सिती आती है साथियों है पर फॉर्टिजम में कि जब छोटा बच्चा जो होता है उसके लिए सिती आती है वो बहुत छोटा बेबी है और उसका बड़ी बहुत जादा ऑस्टिनेट है यानि फूला हुआ है यानि वह सिती है तो उसको भी ठीक करन कि हुम्योपैथी में दवा है और दवा का नाम है लेपीज इल्मम आप लेपीज इल्बा थर्टी दो दो बून दिन में तीन बार दे सकते हैं कि जब बहुत छोटा बच्चा हो बहुत बलकी हो और उसके हैपर्थर्टिजम हो तो लेपीज इल्बा आपके रिस्क्यू के लिए आएगी थर्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन बार दिने पर यहां को ठीक करेगी और आपको नॉर्मल कंडिशन में ला देगी एक साथ यह कंडिशन आती है जब आप डिप्रेशन में होते हैं और आपको हैपर्थर्टिजम होता है और आप डिप्रेशन में होते हैं तो अगर यहां कंडिशन आपको अपने में दिखे तो इसको ठीक करने की होमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है को कॉनियम आप कॉनियम मैकुलेटर वनियम पावर में तीन खुराग पच-पच मिट के फासले पर वीकली ले सकते हैं जब आपको डिप्रेशन की स्थिति और आपका थाराइड बढ़ा हुआ हो रिपोर्ट में वो बढ़ा हुआ निकला हो और आपके हतेली से बहुत पसीना आता हो तो इन इस्थितियों को ठीक करने की होमियोप्रेथी में बहुत कारगरदवा कॉनियम एकुलेटर एक इस्थिति या साथियों जब अपने बच्चे-बच्चियां होते हैं जब वो प्यूबर्टी की एज पर आते हैं तो उनके वेट लॉस पहुत थेज होने दगता है उनको ह अगर वहां इस्थिति हो कि प्यूबर्टी की एज हो जिसमें कि आपका वेट लॉस्टेजी से हो रहा हो और आपको है पर सुरितम हो गया हो तो उसी स्थिति को ठीक करने की होमियों पैसी में बहुत कारगरदवा कैलकेरिया आयोडेटम है आप कैलकेरिया आयोड 6x पावर में दो-दो गोली दिन में तीन बार ले सकते हैं उस कंडिशन में जब आपके घर किसी बच्चे को प्यूबर्टी की एज के आराउंट पर हाइपर्थारिजम हो रहा हो उसको बहुत बीखने सारी हो उसका शरीर ना बन रहा हो जिसे कहते हैं उसको एमेसियेशन की तरफ ज क्लेवेटम है आप लाइको पोडियम 30-22 दिन में तीन बार ले ले आपका हाइपर्थारिजम के कारण होने वाला वेट लॉस भी रुखेगा और हाइपर्थारिजम भी ठीक होगा साथियों एक स्थिति आती है हाइपर्थारिजम में कि जब आपके धरकन बढ़ने लगती यह आपको फैल्पुटेशन मेंशने लगता है उसस्थिति मेंए हैपर्थारिजम को ठीक करने की बहुत कारगर होमेयोप्योपफिक दवाये हैं पहली दवा है लाइको पसेजिनिकस और दूसरी दवा है है लाइको पसफ़ैं निकस उसस सिटिति में हाईपर्थारिजम को तो ठीक करने की बहुत कारगर दवा है, जब आपके नर्वसनेस से धरकन बढ़ती हो, जब भी आपको एक नर्वसनेस की इस्तिती आती हो, आपके दिल की धरकन बढ़ जाती हो, अगर उस्तिती में आपके पैल्पिटेशन हो रहे हैं, तो इसको ठीक करने की दवा, यानि कि थोड़ी भी खेचल पड़ी थोड़ी भी मेहनत पड़ी तो आपके दिल की धड़कन बढ़ गई अगर आपके यहां इस्तिती है तो इसकी बहुत कारगरदवा है इस्तिती को ठीक करने के और हाइपर्थारिजम को ठीक करने की लोडम आप लोडम 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं आपका PALPITATION भी नॉर्मल हो जाएगा और आपका HYPERTHORIDISM भी ठीक होगा ये सातियों कोई दवाएं थी हाई पर थारिजियμεं के विशय में, इसको करने के विशह में हम आपको फिर से पताना चाहेंगे कि कोई भी दवा बिना किसी कुसल चिकिसक से पूछे ना लीजिए क्योंकि आपके इसाब से कौन सी दवा मुफीद है आपके लिए यहां किसक ही आपका केस लेने के बाद डिसाइड करेगा आपके मन में कोई भी कोई हो कोई भी सवाल हो तो आप यूट्यूब नोटिफिकेशन पैनल में हमको कुश्चिन लिख सकते हैं या हमारे वाट्साइप नमबर 9415786380945786380 पर आप वाट्साइप कर सकते हैं कोशिश करेंगे कि आपको संतोष चरह जवाब मिले इस बात पर माफ कीजिएगा कि हो सकत की मैं कहता हूं अगर रोज 10,000 में से जा रहे हूं तो शायद आप भी सबका जवाब तुरत नहीं दे पाएंगे या रेलिवेंट लोगों का ही रेलिवेंट कोश्चिन का ही जवाब दे पाएंगे अगर साथियों आपको यहाँ वीडियो लापकारी लगा हो समाज के लिए अच्छा लगा हो और आपको इससे इंफरमेशन मिली हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा अपने चैनल को सब्स्राइब करिएगा चैनल को शेयर करिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन को क्ल पहले पाते रहिएगा आपका हमारे साथ इती देर रहने के लिए बहुत-बहुत आभार बहुत-बहुत धन्यवाद करिएगा आपका हमारे साथ बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत करिएगा बहुत-बहुत कर दो कर दो कर दो कर दो